Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से लेके चल रहे हैं। आइए आज के डिस्कशन में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बहुत सारी ऐसी फैक्ट्स के बारे में और साथ ही साथ जो करंट प्लस स्टैटिक जो आपका पार्ट रहेगा उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो आइए हम लोग 28 जून का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक फेस्टिवल के बारे में बात की जा रही है, साओ जोआओ फेस्टिवल। इंपॉर्टेंट है ये क्योंकि फेस्टिवल से रिलेटेड आपको वन डे एग्जाम में और यूपीएससी प्रीलिम्स में अगर देखें तो आपको मैचअप्स के लिए पूछा जा सकता है। तो फेस्टिवल जो है ये गोवा में सेलिब्रेट किया जाता है, गोवा के लोगों के द्वारा ये सेलिब्रेट किया जाता है। इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है वहाँ के लोगों के लिए। वहाँ के जो सेंट जॉन जो है, सेंट जॉन बैप्टिस्ट, ठीक है, ट्रेडिशनल इंथुजियाज्म है। आफ्टर टू इयर्स ये कोरोना वायरस के चलते अभी इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो फेस्टिवल जो है डेडिकेटेड है सेंट जॉन द बैप्टिस्ट और जो बैप्टिस्ट है Lord Jesus on the river of Jordan, clear. तो सेलिब्रेशन जो है अगर देखिए इसको मानसून का जो टाइम पीरियड रहता है तो तब इसको सेलिब्रेट किया जाता है। सियोलिम विलेज है नॉर्थ गोवा में और ट्रेडिशनली इसको एज अ परेड की फॉर्म में यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, जिसको साओ जोआओ फेस्टिवल के नाम से जाना गया है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बोट यहाँ पे बना रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऐसा यानी कि एक जुलूस टाइप का निकाला जाता है, यहाँ पे लोग इकट्ठा होते हैं, गैदरिंग रहती है और रिवर में ये बेसिकली यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे बात करें फेस्टिवल के बारे में, एक लार्ज नंबर ऑफ पीपल यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। बोट परेड होती है ये सियोलिम विलेज जो है गोवा का, जिसको बार्डिश तालुका तालुका में। और यहाँ पे बिगनिंग जो रहती है साओ जाओ फेस्टिवल की, यहाँ पे बिगनिंग जो है वो स्टार्ट की जाती है। ट्रेडिशनली यहाँ पे लोग क्या करते हैं, क्या रहता था कि वहाँ पे कुआँ रहता था, वहाँ पे जंप करते थे वहाँ में, पर कुआँ जो है वो काफ़ी आज के टाइम में डिसअपियर हो चुका है। तो लोग जो है स्विमिंग पूल में जो सेलिब्रेशन करना है इसका प्रेफर करते हैं। फेस्टिवल जो है यहाँ पे मार्क किया जाता है जो मानसून सीज़न है, तो मानसून सीज़न में बेसिकली इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है एवरी ईयर जून मंथ में। लोग जो है यहाँ पे अपना जो इंजॉइंग इंजॉय करते हैं, डांस करते हैं, आर्टिफिशियल रेन जो रहती है एंड यहाँ पे चार्म ऑफ सेलिब्रेशन देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे हम गोवा की लोकेशन के बारे में। इंडिया के मैप में आप देखें तो गोवा की लोकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। गोवा जो है कौन सी स्टेट की बाउंड्रीज इसको टच करती है, एक तो महाराष्ट्र है, दूसरा कर्नाटका, और यहाँ पे आप अरेबियन सी देख सकते हैं। गोवा का यहाँ पे जूम मैप देखिए, गोवा को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, एक तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र कह रहे हो, महाराष्ट्र तो स्टेट बाउंड्री लगी, एक तो नॉर्थ गोवा है और यहाँ पे साउथ गोवा, क्लियर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
कि यहाँ पे अगर बात करें North Goa and South Goa, यानी कि दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर रखा है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं, ये देखो वास्को डी गामा, ठीक है, तो वास्को डी गामा और यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉर्गन, क्लियर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं गोवा में जो हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैपिटल की अगर बात करें तो कैपिटल इसकी पणजी है, पंजिम भी बोला जाता है इसको। फॉर्मेशन कब हुआ था? थर्टी मई नाइनटीन एटी सेवन में हुआ। लार्जेस्ट सिटी कौन सी है? वास्को डी गामा, मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया, ठीक है। तो वास्को डी गामा जो है गोवा की लार्जेस्ट सिटी है। यहाँ पे अगर बात करें गवर्नर की, आज के टाइम में गवर्नर हैं P S Sreedharan Pillai. Chief minister हैं प्रमोद सावंत जो बीजेपी से हैं, बीजेपी पार्टी से हैं। लेजिस्लेचर की बात करें तो यूनिकैमरलिज्म है, यानी कि यहाँ पे फोर्टी सीट्स आपको देखने को मिलती है। पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो राज्यसभा की एक सीट है, लोकसभा की दो सीट हैं। चीफ सेक्रेटरी आज के टाइम में है परिमल राय जो एक आई ए एस है। एरिया के हिसाब से गोवा जो है ट्वेंटी एट्थ रैंक है, तो गोवा जो है सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है हमारी कंट्री की। सबसे लार्जेस्ट स्टेट कौन सी है आप बताइएगा मेरे को, ठीक है, एरिया के हिसाब से। पॉपुलेशन के हिसाब से ट्वेंटी सिक्स रैंक है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं एम्बलम यानी कि सिंबल्स ऑफ गोवा के बारे में। तो मैमल जो है गौर, जिसको बॉस गौरूड बोला जाता है। बर्ड जो है स्टेट बर्ड है फ्लेम थ्रॉटेड बुलबुल। फिश की अगर बात करें ग्रे मुलेट कॉनकनी, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रूट जो है, पहले फ्लावर की हम लोग बात कर लेते हैं। स्टेट फ्लावर है जैस्मीन और स्टेट फ्रूट है कैश्यू एंड ट्री जो है मट्टी टर्मिनाला, ठीक है। तो ये स्टेट जो है ये ट्री माना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे रॉ के बारे में। रॉ के बारे में आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। ये हमारी कंट्री की एक इंटेलिजेंसी, इंटेलिजेंस एजेंसी है। तो रॉ की फुल फॉर्म है research and analysis wing. Raw जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये एक आप बोल सकते हैं रिसर्च इंस्टीट्यूट है, यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। ये क्या करते हैं आपको पता ही है कि एक खुफिया एजेंसी आप बोल सकते हैं इसको। तो अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो संवत कुमार गोयल हैं इनको फिर से रीअपॉइंट किया गया है as a chief of raw. तो संवत कुमार गोयल को रीअपॉइंट कर दिया गया है इस पोजीशन के लिए। तो पहले भी ये अपनी पोजीशन पे कायम थे, अब इनको एक्सटेंड कर दी गई है इनकी पोजीशन एक साल के लिए। तो संवत कुमार गोयल जो है यहाँ पे इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है as a secretary of intelligence agency research analysis wing, जिसको रॉ बोला जाता है, इसको एक्सटेंड किया गया है सेंटर के द्वारा twenty four June by the another year. यहाँ पे गोयल की बात करिए, आईपीएस ऑफिसर हैं, फ्रॉम पंजाब कैडर से हैं ये। नाइनटीन एटी फोर में इनके द्वारा ज्वाइन किया गया और इनके द्वारा जो एजेंसी सेक्रेटरी की जो पोजीशन है यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक ये अपनी पोजीशन पर बने रहेंगे। टू थाउजेंड नाइनटीन, ठीक है, जून टू थाउजेंड नाइनटीन में संवत कुमार गोयल जी जो हैं ये अपनी यानी कि इनको अपॉइंट किया गया था किसको सक्सीड करके, यानी कि इनसे पहले कौन थे इसके चीफ, वो थे Anil the, Dhasmana, chief of raw थे ये, तो इनको सक्सीड किया गया। तो संवत कुमार गोयल जो है अपनी पोजीशन पे रहे। अब हम रॉ के बारे में बात करते हैं। रॉ क्या है? एक एक्सटर्नल इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन है जो मोनीटर करती है क्या डेंजर है, ठीक है, यानी कि खतरे को मोनीटर करती है फ्रॉम अब्रॉड, यानी कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं जैसे चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, ठीक है, तो बहुत सारा खतरा रहता है इन कंट्री से, तो इनको क्या करती है, मोनीटर करती है। रॉ कलेक्ट करती है सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को, जो एक्टिविटीज़ रहती है नेबरिंग कंट्रीज़ की, और रॉ के द्वारा यहाँ पे डायरेक्टली अगर बात करें तो डायरेक्टली ये इंडियन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंडर आती है। और ये सर्विस सर्विस कैडर की अगर बात करें, इसको रिसर्च एंड एनालिसिस सर्विस बोला जाता है, जिसको रैस बोलते हैं। क्लियर है। फॉर्मेशन इसका कब किया गया? ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 1968 में किया गया, अप्रोक्स फिफ्टी थ्री ईयर्स अगो। अगर यहाँ पे बात करें चाइल्ड एजेंसीज की, electronics and technical services, aviation research centre and special group radio research centre. Headquarter आज के टाइम में कौन है? न्यू कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। अगर यहाँ पे बात करें पेरेंट वीक की, वो है कैबिनेट सेक्रेटरीट। विंग एग्जीक्यूटिव की बात करें, समित गोयल हैं, ठीक है, जो सेक्रेटरी हैं। और फाउंडर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आर एन राव और इंदिरा गांधी जी, ठीक है। तो ये फाउंडर्स भी आप लोगों ने याद रखने हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे बात की जा रही है वी एल सरसम मिसाइल के बारे में। इंडिया के द्वारा सक्सेसफुली अभी कंडक्ट करवाया गया वी एल सरसम मिसाइल टेस्ट कहाँ पे? उड़ीसा के कोस्ट पे। तो कोस्ट जो है चंडीपुर, जिसको जो बेसिकली एक लोकेशन है जहाँ पे ये मिसाइल्स जो हैं इसका टेस्ट किया जाता है चंडी चंडीपुर उड़ीसा में। तो इंडिया के द्वारा अभी सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है वर्टिकल लॉन्च, वी एल की फुल फॉर्म है vertical launch short range surface to air missile है ये, ठीक है। तो ये सरफेस टू एयर मिसाइल आप पिक में भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे वी एल सरसम बोला गया है शॉर्ट फॉर्म में, surface to air missile, clear. तो ये defence and research and development organisation यानी कि D R D O and Indian navy के द्वारा सक्सेसफुली कंडक्ट करवाई गई है इसकी फर्स्ट टेस्ट जो फ्लाइट है, ठीक है। तो for vertical launch short range surface to air missile. यहाँ पे की पॉइंट्स की हम लोग बात कर लेते हैं। शिप बोर्न वेपन सिस्टम है ये, जिसको वी एल सरसम बोला गया है, जो डिज़ाइन किया गया है एलिमिनेट करने के लिए स्पेशली जो क्लोज रेंज एरियल थ्रेट रहता है, जैसे टारगेट्स रहते हैं surface to the sea. High speed aerial target इसको हिट करती है ये, ठीक है। Resembling an aeroplane was launched with the system and it effectively engaged. अगर बात करें चंडीपुर में इसको डिप्लॉय किया गया, इसकी वैरायटी जो है specially tracking sensors and track जो रहते हैं vehicles flight path and health indicators. यहाँ पे अगर बात करें रिप्रेजेंटेटिव की तो इंडियन नेवी एंड डीआरडीओ जो है वहाँ पे इनके द्वारा जो है, इनके कोलैबोरेशन के द्वारा यहाँ इसको टेस्ट किया गया। श्री राजनाथ सिंह जो हैं, जो आज के टाइम में डिफेंस मिनिस्टर हैं हमारी कंट्री के, एंड यहाँ पे जो इंडियन नेवी के चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है जिनका नाम है एडमिरल आर हरि कुमार। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको वन डे एग्जाम में डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है कि आज के टाइम में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है, तो वो है एडमिरल आर हरि कुमार हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें साथ में मिलके इनके द्वारा क्या किया गया, फ्लाइट टेस्ट किया गया। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे बात की जा रही है टेक्सटाइल पार्क के बारे में। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे 75 टेक्सटाइल हब्स जो है क्रॉस कंट्री में यहाँ पे सेटअप करने की बात की जा रही है। तो लाइन की अगर बात करें, lines of Tripura to generate करेगी यहाँ पे जॉब्स एंड सपोर्ट करेगी हायर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट। त्रिपुर एक एरिया है कहाँ पे, तमिलनाडु में। तो बेसिकली यहाँ पे टेक्सटाइल पार्क बनाने की बात की जा रही है। त्रिपुर गारमेंट जो है एक्सपोर्ट किया गया त्रिपुर गारमेंट्स का 2021-22 में कितना, 30,000 करोड़, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये आप बोल सकते हैं संख्या है। तो जो गारमेंट इंडस्ट्री है त्रिपुर की, ये प्रोवाइड करवाती है डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट उस एरिया में एंड 6 लाख पीपल को indirect employment and 4 lakh people को यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, यानी कि डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट की अगर बात करें 6 लाख और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो 4 लाख पीपल को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाती है। अगर टेक्सटाइल हम लोग टेक्सटाइल सेक्टर की बात करें स्पेशली तिरुपुर एरिया में, क्लियर है। ऑल्सो नियरली अगर देखें तो 70% जो है वर्कर्स इसमें वुमेन हैं एंड पीपल जो है मार्जिनलाइज्ड सेक्शन से हैं। स्टेटस क्या है हमारी कंट्री का, अगर टेक्सटाइल की हम लोग बात करें टेक्सटाइल को लेके, तो इसकी हम बात करें टेक्सटाइल सिस्टम जो है हमारी कंट्री का, उसको लेके हमारे इंडिया का स्टेटस है ऑलमोस्ट 4 करोड़ पीपल जो हैं एम्प्लॉयड हैं across the textile value chain in the country. According to the study के हिसाब से देखें, एग्रीकल्चर के बाद टेक्सटाइल ऐसा सेक्टर है जो लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाता है और ये सेकंड बिगेस्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेटर है हमारी कंट्री का, ठीक है। Textile and garment centre. India जो है वर्ल्ड फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है अपेरल, होम एंड टेक्निकल जो प्रोडक्ट्स हैं। गवर्नमेंट के द्वारा ऑल्सो सेटअप किए गए हैं 7 mega integrated textile region apparel, जिसको पीएम मित्रा पार्क बोला गया है। मित्रा पार्क का एम क्या है कि एंटायर जो टेक्सटाइल वैल्यू चेन है, ठीक है, उसको बढ़ाना है, स्पेशली जो वीविंग आता है, डाई, डाइंग आता है और प्रिंटिंग एंड गारमेंट जो मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है। तो India first grand textile park बनने जा रहा है हमारी कंट्री में। वो कहाँ पे बना? वो बना गुजरात सूरत में और बैरोच में। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं mega integrated textile region and apparel, जिसको पीएम मित्रा पार्क बोला गया। तो यहाँ पे कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया 7 पीएम मित्रा पार्क। टोटल जो आउटले है वो rupees four thousand four hundred forty five crore, 5 years में इसको कंप्लीट करना है। और इंस्पायर है, इंस्पायर है ये फाइव एफ विजन जो है प्राइम मिनिस्टर का, वह farm to fibre to factory to fashion to foreign, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे फार्म टू फाइबर, फार्म से यानी कि अगर जूट की यहाँ पे खेती हो रही है, ठीक है, तो जूट की खेती जो है, जूट को क्या एक धागे में कन्वर्ट करेंगे, फाइबर में, फाइबर फैक्ट्री में जाएगा यानी कि कपड़ा बनेगा, ठीक है। तो ये अगर कॉटन की भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है, कॉटन जो है वहाँ पे लैंड से कहाँ पे जाएगा, यानी कि लैंड से फाइबर बनेगा, फाइबर से फैक्ट्री में जाएगा कपड़ा बनने के लिए, ठीक है, वो डिज़ाइन होके फैशन में आएगा, ठीक है, और फिर इसको फॉरेन कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट किया जाएगा। तो फाइव जो एफ विज़न है प्राइम मिनिस्टर जी का, तो यहाँ पे उसको नज़र में रखते हुए ये टारगेट्स जो हैं सेट किए गए हैं। और यहाँ पे डेवलप्ड की बात करें तो स्पेशल जो पर्पस व्हीकल्स हैं on state government and government of India, यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत वर्क किया जाएगा। और यहाँ पे कोर इंफ्रास्ट्रक्चर की हम लोग बात करें, incubation centre and plug play facility यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी एंड फैक्ट्री साइट्स जो इसको डेवलप किया जाएगा, रोड्स को डेवलप किया जाएगा, वाटर की फैसिलिटी एंड वेस्ट वाटर जो सिस्टम है उसको कवरअप किया जाएगा। स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो वर्कर्स जो रहते हैं हॉस्टल एंड हाउस, हॉस्टल की फैसिलिटीज़ रहेगी वर्कर्स के लिए एंड यहाँ पे हाउसिंग लॉजिस्टिक पार्क सेटअप होंगे। उसके अलावा मेडिकल फैसिलिटी रहेगी, training and skill development facilities provide करवाई जाएगी स्पेशली वर्कर्स के लिए। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं जिस एरिया की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे, त्रिशूर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली एरिया है, ठीक है। तो बेसिकली ये तमिलनाडु में है। तो तमिलनाडु जो है वो सदर्न स्टेट है हमारी कंट्री का, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश इसको टच करती है, कर्नाटका है एंड केरला है, क्लियर। तो ये था इंपॉर्टेंट सेशन 28 जून का। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अगर कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इसके डाउट्स जो हैं वो ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि आने वाले लेक्चर्स में इसको कवर किया जा सके। फेसबुक आप ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत सारे जो पीडीएफ्स या अनदर जो क्वेश्चंस रहते हैं प्रीलिम्स से रिलेटेड उसको भी वहाँ पे पोस्ट किया जाता है। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. जय हिंद।